Hello friends, welcome and welcome back to Ranikitchenzone. दोस्तों कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए फिर से आ गई हूँ मैं कुछ Amazing kitchen के tips and hacks लेकर के, जो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए देख लेते हैं टिप नंबर वन। तो देखिए यहाँ पे हमने ना एक नमकीन का पैकेट ले लिया है। चूँकि जब आप बड़े रैपर्स या फिर पैकेट ख़रीदते हैं ना तो उसका जो ऊपर का टॉप होता है वो ज़िप लॉक होता है, जो बहुत ही काम का होता है। इसका हम मल्टीपल यूज़ भी कर सकते हैं। तो आपने देखा होगा कि जब इसको बंद करते हैं ना तो कहीं-कहीं ऐसा होता है कि बंद होता है, कहीं-कहीं ये खुला रह जाता है, जिसकी वजह से कोई भी चीज़ रखी होती है तो वो ख़राब हो जाती है या फिर सिल जाती है। तो देखिए इसको ना लॉक करने का बहुत आसान सा तरीका बताऊंगी। किसी भी फ्लैट सरफेस पे रख करके और इस तरीके से अंगूठे की हेल्प से ना आप इसे बंद करिएगा। इस तरीके से अगर आप इसे बंद करेंगे ना, ये बिल्कुल कम मेहनत कम एफर्ट में बंद भी हो जाता है और कहीं से भी ये खुला नहीं रहता है। देखिए ये बहुत ही अच्छी तरीके से सील पैक हो जाता है। तो अगली बार से अगर आपको किसी ने टास्क दे दिया कि इसको बंद करके दिखाओ तो ये वाली टिप ज़रूर फॉलो करिएगा। चलिए देख लेते हैं अब अपनी नेक्स्ट टिप। तो देखिए यहाँ पे हमने ना आम ले लिया है, चूँकि गर्मी का टाइम आ गया है और गर्मी में अच्छे आम आ जाते हैं। तो देखिए आप जब कभी भी आम ख़रीद के ले आते हैं ना तो कई बार हम ऐसा करते हैं कि इसको वॉश किया और फ्रिज के अंदर डाल दिया ठंडा होने के लिए। लेकिन आज के बाद से आपको ये चीज़ नहीं करनी है। आपको थोड़ा सा नेचुरल जो मेथड होता है ना, जो हमारी दादी नानियाँ यूज़ किया करती थी, आप उसका इस्तेमाल करिएगा। तो देखिए हमने क्या करना है कि बड़े पतीले में पानी ले लेना है और सारे मैंगोज़ को ना इसके अंदर डिप करके 15 से 20 मिनट तक एटलीस्ट इसको छोड़िएगा। आप देखेंगे कि ये बहुत अच्छी तरीके से ठंडा हो जाता है, इसकी जो भी गर्माहट होती है ना वो निकल जाती है। अच्छा, इसके अलावा अगर आपको बहुत जल्दबाजी है खाने की तो आप क्या करिएगा कि इस पानी के अंदर ना थोड़ा सा ठंडा पानी मिक्स कर दीजिएगा और इसके बाद इसमें रखिएगा, ये बहुत ही जल्दी ठंडा हो जाएगा। अब चलिए देख लेते हैं अपनी नेक्स्ट टिप। तो देखिए यहाँ पे हमने दूध को गर्म कर लिया है और गर्म करके जब आप इसे ठंडा करेंगे ना तो इस तरीके की अच्छी सी मलाई इसके ऊपर आ जाती है। मलाई को क्या करिए कि निकाल दीजिए, निकाल करके आप दूसरे बर्तन में रख दीजिए और बाकी ये जो दूध है ना इसको मैं आपको स्टोर करने का तरीका बताऊंगी और इस दूध को इस तरीके से स्टोर करने के फ़ायदे क्या हैं ये भी बताऊंगी मैं। तो देखिए यहाँ पे हमने शीशे की एक बॉटल ले ली है और ये सबसे बेस्ट है। अगर आपके पास शीशे की बॉटल है तो आप इसी में इसको स्टोर करिएगा, नहीं है ना तो इस तरीके की बॉटल आपको आराम से मार्केट में सौ एक सौ बीस रुपये का आराम से आ जाता है। आप ले आइए, एक बॉटल ले आएंगे, काफ़ी टाइम तक ये चलती है। तो देखिए हमने क्या करना है ना कि सारे दूध को इसके अंदर ट्रांसफ़र कर लेना है। अब इसकी लिड लगा दीजिए और लिड लगाने के बाद ना इसको आप अपने फ्रिज के अंदर स्टोर करके रखिए। आप फ्रिज के डोर में भी आप स्टोर करेंगे ना तो इतना सारा दूध, ये लगभग एक से डेढ़ किलो के आसपास दूध है, इसमें आराम से ये आ जाता है क्योंकि देखिए गर्मी के टाइम पे ना फ्रिज कितना भी बड़ा हो, स्पेस की बहुत ही ज़्यादा कमी होती है। तो आप क्या करें कि इस तरीके से अगर रखेंगे, चूँकि ये सिलेंडर शेप का होता है तो जगह कम लेता है, आराम से ये इसके डोर में एडजस्ट हो जाता है और आपका जो स्पेस है ना वो अदर चीज़ों के लिए बिल्कुल फ्री हो जाता है। छोटी सी टिप है लेकिन आई होप आपको इन गर्मियों में काफ़ी यूज़ आएगी। अगर आपको टिप अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए जी देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए यहाँ पे हमने फॉइल पेपर ले लिया है और फॉइल पेपर लेने के साथ ही हमें ले लेना है एक टिश्यू पेपर। इसको इस तरीके से हमें कट कर लेना है। कट करने के बाद ये जो फॉइल पेपर है ना, इसके ऊपर आप इसे रख दीजिए। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है कि आपको ले लेना है कॉफ़ी। कॉफ़ी अगर कॉफ़ी बीन्स है ना, उसको पीस करके लेते हैं तो वो बहुत ज़्यादा बारीक नहीं होता है, चूँकि मैंने भी ये कॉफ़ी बीन्स से ही बनाया है इसे। तो इस तरीके के जो थोड़े से रफ़ दाने होते हैं ना, अगर उसको आप लेंगे तो ये आराम से जलेगा। देखिए इसको क्या करना है कि अब ना जलाना है। अब यहाँ देखिए मैं इसके जलाने के फ़ायदे बता रही हूँ कि देखिए अभी गर्मी का टाइम है, गर्मी के टाइम में ना गर्मी तो परेशान करती ही है, साथ के साथ जो मक्खी मच्छर होते हैं वो और भी ज़्यादा परेशान करते हैं। तो इस तरीके से जब कभी भी आप शाम का टाइम हो ना तो इस तरीके से आप कॉफ़ी को जला लीजिए। जला करके पूरे घर में ये जो धुआँ है ना काफ़ी लॉन्ग टाइम तक निकलता है, पूरे घर में दिखा दीजिए, जिसकी वजह से ना आप जितने भी मक्खी मच्छर होंगे ना बिल्कुल भाग जाएंगे। क्योंकि आपको भी पता है कि जो कॉफ़ी होती है इसकी कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्रेगरेंस होती है, बहुत ही ज़्यादा ये महकती है। तो अगर आप इसे जलाएंगे ना तो जलाने के बाद ये बहुत ज़्यादा, मतलब जितनी ऐसे महकती है ना, इसका सीधा डबल ट्रिपल जलाने के बाद महकती है। और इसकी जो महक होती है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, जो हमें तो बहुत पसंद होती है, बट जो इंसेक्ट्स होते हैं ना जैसे मक्खी मच्छर हुए, इनको बिल्कुल पसंद नहीं आती। तो बस करना क्या है, शाम होते ही कॉफ़ी जलाइए और अपने घर से मक्खी मच्छर को भगाइए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए इस तरीके से जो शूज़ होते हैं ना, कई बार आपने देखा होगा कि जो लेस का आगे वाला पार्ट होता है ना, जहाँ पे ये थोड़ा सा इसको बंद करके रखे रहते हैं, ये कई बार निकल जाता है। तो देखिए ये निकला तो नहीं है, ये हम लोगों की थोड़ी सी बेवकूफ़ी की वजह से ये चीज़ें हुई हैं। चूँकि ये जो लेस था ना ये बहुत बड़ा था, मतलब काफ़ी लंबा था। जब कभी भी इसको बच्चे को पहनाना होता था ना तो कई बार इसको टाई करना पड़ता था। तो जल्दबाजी में हमने इसे कट कर दिया। कट करने के बाद अब देखिए प्रॉब्लम ये आती है कि इसके अंदर अगर डालना हो ना तो ये जाता नहीं है। तो देखिए इसके लिए आपको क्या करना है कि इस तरीके से फॉइल पेपर ले लीजिए, पतला सा इसको बिल्कुल फाड़ लीजिए और ये जो टाई है ना, मतलब जो लेस है, लेस को ना इसके ऊपर रखिए और इस तरीके से रोल कर दीजिए।
टाइट रोल करेंगे ना तो ये काफ़ी अच्छे से इसके अंदर सिक्योर हो जाता है और बिल्कुल इसके अंदर स्टिक हो जाता है ये। अब देखिए, अब इसको ना इसके होल में डालेंगे या आराम से इसके अंदर चला जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अगर आपके भी बच्चों के लेस में इस तरीके की प्रॉब्लम है तो आप इस टिप को ज़रूर फॉलो करिएगा। देखिए, अब अपने बच्चों को पहनाइए, बच्चे खुश होकर के पहन भी लेंगे, आपका काम भी हो गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो देखिए यहाँ पे हमने प्याज ले लिया है और ये जो प्याज है ना, कई बार ऐसा होता है कि जब सब्जियाँ काटते हैं तो पील ऑफ जब हम इसे करते हैं ना, बहुत सारे इसके छिलके निकलते हैं। अब छिलके निकलने से देखिए जो काउंटर टॉप होता है वो बहुत ही ज़्यादा मेसी होता है। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है, देखिए करना कुछ भी नहीं है, आपको अपने पास एक पॉलीथीन रखनी है। अच्छा, इस पॉलीथीन का यूज़ मैं कैसे करूँगी वो भी मैं आपको बताऊँगी। वीडियो को फुल वॉच करिएगा। अगर वीडियो ज़रा से भी आपके लिए हेल्पफुल है, इन्फॉर्मेटिव है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। देखिए बार बार थोड़ी थोड़ी देर में हमें कहना पड़ता है क्योंकि आप लोग ना वीडियो देख लेते हैं लेकिन लाइक सब्सक्राइब बिल्कुल भी नहीं करते, तो आपको याद दिलाना ज़रूरी होता है। तो देखिए अब हमने क्या करना है कि इस तरीके से चॉपिंग बोर्ड के किनारे ना इसे लगा करके और सारे जितने भी पील ऑफ अपने किए हैं ना सब कुछ इसके अंदर डाल दीजिए। इससे होगा क्या कि आपका काउंटर टॉप साफ़ होगा और जो फालतू की मेहनत होती है ना वो करने से आप बच जाएंगे। I hope छोटी सी टिप है लेकिन बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो देखिए अभी सीज़न मैंगो का है, यानी कि आम अच्छे अच्छे आ रहे हैं। तो देखिए नॉर्मल सी बहुत कॉमन सी ये टिप है। आप जब कभी भी आम को कट करें ना तो इस तरीके से आम को पहले खड़ा कर लें और इसके बाद इसके स्लाइस करें, जिससे कि काफ़ी आसानी होगी आपको इसे काटने में। तो देखिए हमने सोचा कि चलो आपके साथ एक छोटी सी टिप, हालांकि हर किसी को पता होता है लेकिन हर किसी के ना काटने का तरीका अलग होता है। अब देखिए मैं तो अपने बच्चों को इसी तरीके से कट करके देती हूँ, वो छिलके के साथ पसंद करते हैं, इस तरीके से कट करके दे देती हूँ ना तो इसका जो पल्प है वो खा लेते हैं और छिलके को फेंक देते हैं। ऐसे छील करके मैं दूंगी तो वो खाना नहीं पसंद करते, बट ये वाला तरीका उनको पसंद आता है। आपके बच्चे कैसे मैंगो खाना पसंद करते हैं हमें ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की वीडियो, कैसी लगी आपको ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, अपने फैमिली एंड अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि इसी तरीके की बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियो हमारे चैनल पे रेगुलर अपलोड होती है। आप हमारी वीडियो को कहाँ से वॉच कर रहे हैं ये भी ज़रूर बताइएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। तो आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ मैं कल एक और नई वीडियो के साथ।